जय श्री कृष्णा, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आज इस वीडियो में हम safla ekadashi व्रत के बारे में जानेंगे कि इस व्रत में क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, इसकी vratvidhi और पूजन विधि और vrat katha के बारे में। पौष मास में कृष्ण पक्ष एकादशी को safla ekadashi कहा जाता है। भगवान श्री हरि को समर्पित यह पावन व्रत मनुष्य के हर कष्ट को दूर करता है और सौभाग्य का वरदान प्रदान करता है। यह व्रत मनोवांछित फल प्रदान करने वाला माना जाता है। विधि विधान से इस व्रत को करना चाहिए। इस एकादशी के व्रत के समान कोई दूसरा व्रत नहीं है। इस दिन भगवान श्री हरि की पूजा का विशेष महत्व है। यह एकादशी समस्त कार्यों में सफलता प्रदान कराती है। safla ekadashi के व्रत से कई पीढ़ियों के पाप दूर हो जाते हैं। इस व्रत में जरूरतमंदों को दान अवश्य करना चाहिए। गर्म वस्त्र और अन्न का दान करना शुभ माना जाता है। इस उपवास से आयु और स्वास्थ्य की रक्षा होती है। प्रातः एवं सायंकाल श्री हरि का पूजन करें। श्री हरि को पंचामृत, पुष्प और ऋतुफल अर्पित करें। शाम को आहार ग्रहण करने के पहले दीपदान करें। भगवान को अर्पित किए गए फल को किसी रोगी व्यक्ति को भी दे सकते हैं। इसे ग्रहण करने से रोगी को स्वास्थ्य में लाभ होगा। इस व्रत में रात में संकीर्तन करते हुए जागरण करना चाहिए। हो सके तो इसे अवश्य ही जागरण करें। इस व्रत के प्रभाव से आचरण में सात्विकता आती है। एकादशी का महात्म्य सुनने से राजसूय यज्ञ का फल प्राप्त होता है। द्वादशी तिथि को व्रत का पारण करने के बाद किसी ब्राह्मण को भोजन कराकर उन्हें जनेऊ और दक्षिणा देवें। अगर घर पर संभव ना हो तो आप मंदिर में भी जाकर ब्राह्मण को दक्षिणा आदि दे सकते हैं। जो लोग यह व्रत नहीं कर पाते हैं उनके लिए शास्त्रों में यह विधान है कि इस दिन भगवान विष्णु की पूजा करें, दैनिक जीवन के कार्य करते हुए भगवान का स्मरण करें, संध्या के समय श्री भगवान की पूजा करें और आरती के बाद भगवान की कथा का पाठ करें। एकादशी के दिन चावल से बना भोजन, लहसुन, प्याज, मांस, मदिरा का मदिरा का सेवन ना करें। अब सुनते हैं safla ekadashi व्रत की कथा। महाराज युधिष्ठिर ने पूछा, हे जनार्दन, पौष कृष्ण एकादशी का क्या नाम है? उस दिन कौन से देवता का पूजन किया जाता है और इसकी क्या विधि है? कृपया मुझे बताएं। भक्तवत्सल भगवान श्री कृष्ण कहने लगे कि धर्मराज, मैं तुम्हारे स्नेह के कारण तुमसे कहता हूँ कि एकादशी व्रत के अतिरिक्त मैं अधिक से अधिक दक्षिणा पाने वाले यज्ञ से भी प्रसन्न नहीं होता हूँ, अतः इसे अत्यंत भक्ति और श्रद्धा से युक्त होकर कर, करें। हे राजन, द्वादशी युक्त पौष कृष्ण एकादशी का महात्म तुम एकाग्रचित होकर सुनो। इस एकादशी का नाम safla ekadashi है। इस एकादशी के देवता श्री नारायण हैं। विधि पूर्वक इस व्रत को करना चाहिए। जिस प्रकार नागों में शेषनाग, पक्षियों में गरुड़, सब ग्रहों में चंद्रमा, यज्ञों में अश्वमेध और देवताओं में भगवान विष्णु श्रेष्ठ हैं, उसी तरह सब व्रतों में एकादशी का व्रत श्रेष्ठ है। जो मनुष्य सदैव एकादशी का व्रत करते हैं वे मुझे परम प्रिय है। अब इस व्रत की विधि कहता हूँ। मेरी पूजा के लिए ऋतु के अनुकूल फल, नारियल, नींबू, नैवेद्य आदि सोलह वस्तुओं का संग्रह करें। इस सामग्री से मेरी पूजा करने के बाद रात्रि जागरण करें। इस एकादशी के व्रत के समान यज्ञ, तीर्थ, दान, तप तथा और कोई दूसरा व्रत नहीं है। पाँच हजार वर्ष तप करने से जो फल मिलता है उससे भी अधिक safla ekadashi का व्रत करने से मिलता है। हे राजन, अब आप इस एकादशी की कथा सुनिए। चंपावती नगरी में एक महिष्मान नाम का राजा राज्य करता था। उसके चार पुत्र थे। उन सब में लुम्पक नाम वाला बड़ा राजपुत्र महापापी था। वह पापी सदा पर स्त्री और वेश्यागमन तथा दूसरे बुरे कामों में अपने पिता का धन नष्ट किया करता था। सदैव ही देवता, ब्राह्मण, वैष्णवों की निंदा किया करता था। जब राजा को अपने बड़े पुत्र के ऐसे कुकर्मों का पता चला तो उन्होंने इसे अपने राज्य से निकाल दिया। जब वह विचारने लगा कि कहाँ जाऊं, क्या करूं, अंत में उसने चोरी करने का निश्चय किया। दिन में वह वन में रहता और रात्रि को अपने पिता की नगरी में चोरी करता तथा प्रजा को तंग करने और उन्हें मारने का कुकर्म करता। कुछ समय पश्चात सारी नगरी भयभीत हो गई। वह वन में रहकर पशु आदि को मारकर खाने लगा। नागरिक और राज्य के कर्मचारी उसे पकड़ लेते, किंतु राजा के भय से छोड़ देते। वन के एक अति प्राचीन विशाल पीपल का वृक्ष था। लोग उसकी भगवान के समान पूजा करते थे। उसी वृक्ष के नीचे वह महापापी लुम्पक रहा करता था। इस वन को लोग देवताओं की क्रीड़ा स्थली मानते थे। कुछ समय पश्चात पौष कृष्ण पक्ष की दशमी के दिन वह वस्त्रहीन होने के कारण शीत के चलते सारी रात्रि सो नहीं सका। उसके हाथ पैर अकड़ गए। सूर्योदय होते होते वह मूर्छित हो गया। दूसरे दिन एकादशी को मध्याह्न के समय सूर्य की गर्मी पाकर उसकी मूर्छा दूर हो गई। गिरता पड़ता वह भोजन की तलाश में निकला। पशुओं को मारने में वह समर्थ नहीं था, अतः पेड़ों के नीचे गिरे हुए फल उठाकर वापस उसी पीपल वृक्ष के नीचे आ गया।
उस समय तक भगवान सूर्य अस्त हो चुके थे। वृक्ष के नीचे फल रखकर कहने लगा, हे भगवान, अब आपके ही अर्पण है ये फल, आप ही तृप्त हो जाइए। उस रात्रि को दुख के कारण रात्रि को नींद भी नहीं आई। उसके इस उपवास और जागरण से भगवान अत्यंत प्रसन्न हो गए और उसके सारे पाप नष्ट हो गए। दूसरे दिन प्रातः एक अति सुंदर घोड़ा अनेक सुंदर वस्तुओं से सजा हुआ उसके सामने आकर खड़ा हो गया। उसी समय आकाशवाणी हुई कि हे राजपुत्र, श्री नारायण की कृपा से तेरे पाप नष्ट हो गए। अब तू अपने पिता के पास जाकर राज्य प्राप्त कर। ऐसी वाणी सुनकर वह अत्यंत प्रसन्न हुआ और दिव्य वस्त्र धारण करके भगवान आपकी जय हो कहकर अपने पिता के पास गया। उसके पिता ने प्रसन्न होकर उसे समस्त राज्य का भार सौंप दिया और वन का रास्ता लिया। अब लुम्पक शास्त्रानुसार राज्य करने लगा। उसके स्त्री पुत्र आदि सारा कुटुंब भगवान नारायण का परम भक्त हो गया। वृद्ध होने पर वह भी अपने पुत्रों को राज्य का भार सौंपकर वन में तपस्या करने चला गया और अंत समय में वैकुंठ को प्राप्त हुआ। अतः जो मनुष्य इस परम पवित्र safla ekadashi का व्रत करता है उसे अंत में मुक्ति मिलती है। जो नहीं करते वे पूंछ और सींगों से रहित मनुष्यों के समान है। इस safla ekadashi के महात्म को पढ़ने से अथवा श्रवण करने से मनुष्य को अश्वमेध यज्ञ का फल मिलता है। तो यह थी safla ekadashi व्रत की कथा, पूजन विधि एवं महात्मा का वीडियो। उम्मीद करती हूँ मेरा यह वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। तो प्लीज़ इसे लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें और कमेंट्स बॉक्स में राधे राधे लिखना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप मेरे चैनल पर नए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।